तो आपका स्वागत है jio academy में। mppsc assistant professor के लिए ये सिलेबस है गणित का, maths का है, हिंदी और इंग्लिश दोनों में है। आप चाहो तो एम पी पी एस सी की साइट से भी डाउनलोड कर सकते हो, आप चाहो तो इस वीडियो से के माध्यम से भी देख सकते हो। ठीक है, चलिए, बाइलिंगुअल होगा, हिंदी और इंग्लिश में होगा। अभी हम हिंदी की बात, हिंदी के सिलेबस के बारे में बात कर लेंगे, फिर उसके बाद जो है इंग्लिश में हो जाएगा। ठीक है ना, तो चलिए देख लेते हैं। विश्लेषण, विश्लेषण प्रारंभिक समुच्चय सिद्धांत, परिमिति गणनीय और अगणनीय समुच्चय। इसी तरीके से बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि आप इसमें देख सकते हैं। वैसे आप देख करके भी आप आ, समझ सकते हैं। ठीक है, रैखिक बीजगणित, सदिशी सम, समष्टियाँ, उपसमष्टियाँ, रैखिक परंपरा पर, परमतंत्रता, आधार बीमा, रैखिक रूपांतरणों का बीजगणित, ये सब चीज़ें हैं इसमें रैखिक बीजगणित में। इसी तरीके से सेकेंड यूनिट की बात कर लेते हैं। समिक्ष समिक्ष संख्याओं का विश्लेषण, बीजगणित। और थर्ड यूनिट की बात कर लेते हैं तो साधारण अवकल समीकरण और समघात और असमघात रैखिक साधारण अवकलन समीकरणों का व्यापक सिद्धांत, प्रचलनों का विचरण, स्टर्म लिवॉली सीमा सीमांत मान समस्या, ग्रीन फलन। अब आंशिक अवकलन समीकरण ये भी अब इसमें है सिलेबस में। ठीक है, इसी तरीके से संख्यात्मक विश्लेषण, विचरण विचरणों का कलन, रैखिक समाकलन समीकरण, चिरसम्मत यांत्रिकी, ये थर्ड यूनिट तक देख लिया आपने। फोर्थ यूनिट की बात कर लेते हैं, वर्णनात्मक सांख्यिकी अन्वेषक एवं संपर्क विश्लेषण, आकलन की विधियाँ, आकलक के गुणधर्म, गॉस मार्को मॉडल, प्रचलों की आकलनीयता, श्रेष्ठ रैखिक अनभिनत, है ना, ये सारी चीज़ें हैं, देख सकते हैं। सिर्फ चार यूनिट में ही है, थ्री यूनिट ये हो गया और कहाँ तक था, सेकेंड यूनिट ये और फर्स्ट यूनिट ये। फोर्थ यूनिट में ही आपका जो सिलेबस है वो वो हो गया है। लेकिन हाँ, टॉपिक बाय टॉपिक फिर उसका डिटेल तो बहुत सारा हो जाता है। यूनिट फोर्थ जैसा कि आप देख चुके हैं, ठीक है। M one M one M one M one सीमित प्रतीक्षा समष्टि सहित। अब ये इंग्लिश में है जैसा कि आप देख पा रहे हैं। यूनिट फर्स्ट एनालिसिस, इसी तरीके से मैट्रिक्स, लीनियर एल्जेब्रा, Unit second complex analysis algebra, ठीक है। Unit third ordinary differentiation, sorry differential equation, numerical analysis. ऐसे ही फोटोज़ ब्लर हैं सिलेबस की एम पी पी एस सी के साइट में भी, है ना। ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, क्लासिकल मैकेनिक्स हो गया। फोर्थ यूनिट में है descriptive statistics exploratory data analysis, इसमें आप ये सब चीज़ें पढ़ेंगे। बहुत सारी चीज़ें हैं सिलेबस में आपके, तो आप देख सकते हैं। अब सिलेबस होता है ख़त्म। Thank you.